तो गाइस मैं हूं अंकित और आप देख रहे हैं Wrestling Fans Network. शुरू करते हैं गाइस अपनी बातों को। सबसे पहले हम लोग फ्राइडे नाइट SmackDown से तो SmackDown की प्रीव्यू देख लेते हैं। एंड ये नॉर्मल एपिसोड नहीं होने वाला SmackDown का, जो कल ये SmackDown देखने को मिलेगा वो होगा New Years Revolution का एपिसोड, यानी कि एक मैसिव एपिसोड जिस तरीके से मंडे नाइट रॉ का डे वन था। इसकी प्रीव्यू क्या है, बहुत कुछ कंफर्म किया है डब्ल्यू ने, मैसिव चीज़ें हैं। Roman Reigns शो के ऊपर होने वाले हैं, वो क्या करेंगे क्या नहीं करेंगे वो मेन इवेंट है वीडियो का, वो मैं आपको बताऊंगा वीडियो के एंड में। Roman Reigns तो चलो होंगे ही, लेकिन Roman Reigns की टाइटल के लिए नंबर वन कंटेंडरशिप का मैच होने वाला है। विनर फेस करेगा Roman Reigns को रॉयल रंबल में। मैच के अंदर है Randy Orton, LA Knight and AJ Styles. कौन जीतेगा? तो यहाँ पे चांसेस है सबसे ज़्यादा viper, apex predator Randy Orton के। Then W W ने कंफर्म कर रखा है विमेंस चैंपियनशिप का मैच, डब्ल्यू डब्ल्यू विमेंस चैंपियनशिप का इयो स्काई डिफेंड करेंगी अगेंस्ट मिशन कह लो या माया यिम कह लो, इनके अगेंस्ट। तो ये वाला मैच आपको देखने को मिलेगा, यानी ये एक टाइटल डिफेंड होगी। Then US title का जो टूर्नामेंट चल रहा है करंटली कंटेंडरशिप का, उसका फाइनल आपको देखने को मिलेगा। एंड फाइनल राउंड के अंदर केविन ओवेंस फेस करने वाले हैं सैंटोस एस्कोबार को। इस मैच के अंदर जो विन करेगा, जो जीतेगा, वो फेस करेगा लोगन पॉल को। पॉसिबिलिटी सबसे ज़्यादा है कि यहाँ पे जो है मैच जीतेंगे Kevin Owens and Logan Paul भी SmackDown New Years Revolution में प्रेजेंट होंगे। तो ये अभी तक कुछ कार्ड है फ्राइडे नाइट SmackDown का। SmackDown की ही बात करेंगे, इसी वाले एपिसोड की बात करेंगे, इसके टिकट सेल्स की बात कर लेते हैं। डब्ल्यू डब्ल्यू ने ऑलमोस्ट पेपर व्यू टाइप के टिकट्स इस एपिसोड के लिए बेच दिए हैं, यानी कि आपको एक स्टैक्ड SmackDown का एपिसोड देखने को मिलेगा। तो क्या स्टेटस है टिकट्स का वो मैं आपको बता देता हूँ। अभी जो रेसल टिक्स है उसकी तरफ से अपडेट निकल के सामने आई थी एंड उनका कहना है कि डब्ल्यू डब्ल्यू ने भाई उखाड़ फेंके टिकट सेल्स, मतलब भयंकर टिकट सेल्स हुए हैं। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि स्क्रीनशॉट की डब्ल्यू डब्ल्यू ने कितने टिकट्स बेचे हैं, बताया जा रहा है over twelve thousand eight hundred tickets have been distributed for tonight SmackDown according to WrestleTix. तो बारह हज़ार आठ सौ यानी कि लगभग लगभग तेरह हज़ार टिकट्स डब्ल्यू डब्ल्यू ने इस SmackDown के एपिसोड के लिए यानी New Years Revolution के लिए बेच डालें। अब एक्चुअली में काफ़ी मैसिव नंबर्स अगर आप देखोगे ना तो यूजुअली जो नॉर्मल मीडियोकर पेपर व्यूज़ होते हैं, सेकेंडरी पेपर व्यूज़, उसके लिए पंद्रह हज़ार सोलह हज़ार की ऑडियंस होती है एंड अगर SmackDown के लिए तेरह हज़ार लोग प्रेजेंट हैं तो एक बहुत ही मैसिव एपिसोड है। मंडे नाइट रॉ का एग्जैक्ट मुझे याद नहीं कि क्या कैपेसिटी थी, कितने लोग वहाँ पे थे, लेकिन क्राउड काफ़ी वाइल्ड था, सैन डिएगो का क्राउड था, लोग काफ़ी पसंद कर रहे थे उस चीज़ उस चीज़ को। तो अभी देखते हैं SmackDown का क्राउड उस तरीके से रिएक्ट करता है या फिर नहीं, लेकिन जो भी है ये क्राउड भयंकर होने वाला है, तेरह हज़ार के करीब लोग प्रेजेंट होंगे। आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं अगली स्टोरी के बारे में जो कि है ऑथर्स ऑफ पेन को लेके। तो क्या ऑथर्स ऑफ पेन का रिटर्न हमें देखने को मिलने वाला है कल फ्राइडे नाइट SmackDown के एपिसोड के अंदर? क्योंकि पहले ये चीज़ रूमर थी कि आपको ऑथर्स ऑफ पेन देखने को मिलेंगे SmackDown New Years Revolution में, लेकिन क्या वो आएंगे अभी के हिसाब से क्या स्टेटस मैं आपको बता दूं। चांसेस तो अच्छे खासे हैं कि कल आपको देखने को मिलेंगे, लेकिन मुझे डर एक चीज़ का है कि कहीं वो अंड्राडे वाला स्कैम ना हो जाए हमारे साथ, क्योंकि बताया गया था कि अंड्राडे हो सकता है मंडे नाइट रॉ में आ जाए, then बताया गया एनएक्सटी के अंदर आ जाए, लेकिन अभी तक वो आए नहीं है। आएंगे वो डब्ल्यू डब्ल्यू के अंदर कंफर्म है, ये चीज़ तो लॉक है, लेकिन वही पुश बैक वाली चीज़ है, जैसे सेमस के साथ चीज़ें हो रही हैं कि सेमस एडवर्टाइज हैं फिर उनको पुश बैक किया जा रहा है। साथ में एजे स्टाइल्स के साथ भी ये प्रॉब्लम कई बार हुई, एजे स्टाइल्स को पहले एडवर्टाइज करा गया, दो तीन बार एडवर्टाइज करा गया, बार बार उनको जो है ना आगे फेंका गया, यानी आगे उनके रिटर्न को फेंका गया, डेट फेंका गया आगे। तो एजे स्टाइल्स को काफ़ी टाइम बाद डब्ल्यू डब्ल्यू लेकर आई थी, तो ये भी हो सकता है कि ऑथर्स ऑफ पेन के साथ हो, क्योंकि ये चीज़ अभी अंड्राडे के साथ भी हो चुकी है। लेकिन हाँ, अभी के हिसाब से मानो तो ये जा रहा था कि ऑथर्स ऑफ पेन आपको कल के एपिसोड में यानी कि New Years Revolution के एपिसोड में देखने को मिलेंगे।
राइट now currently मैं श्योर बिल्कुल नहीं हूँ कि ये चीज़ होने वाली है फिर नहीं, लेकिन अभी के हिसाब से पहले रूमर थे कि कैरन क्रॉस के साथ डेब्यू करेंगे आ, मतलब साथ में एज अ फैक्शन डेब्यू करेंगे बट रिटर्न करेंगे अपना डब्ल्यू डब्ल्यू के अंदर वापस से, ये कुछ बताया जा रहा है। अगली अपडेट कवर करते हैं गाइस, जो कि बेसिकली इस साल के होने वाले पेपर व्यूज़ को लेकर डब्ल्यू डब्ल्यू ने बहुत सारे इवेंट्स इस साल के लिए ऑलरेडी कंफर्म कर दिए हैं साल 2024 के लिए। एंड कौन कौन से इवेंट्स से कब कब होने वाले हैं मैं आपको बता दूं, देख सकते हो आप लोग confirm W W P L schedule for twenty twenty four so far. अभी तक डब्ल्यू डब्ल्यू जो अनाउंस करा है उसकी यहाँ बात हो रही है। रॉयल रंबल होने वाला है जनवरी ट्वेंटी सेवन को, यानी कि इसी साल इसी महीने होने वाला जनवरी का ये पहला इवेंट होगा रॉयल रंबल, जो कि आपको देखने को मिलेगा। रोड टू रेसलमेनिया के अंदर आएगा। रोड टू रेसलमेनिया में एलिमिनेशन चेंबर भी आएगा, यह आएगा चौबीस फरवरी को, यानी कि twenty fourth of February. And elimination chamber की टाइमिंग काफ़ी इंटरेस्टिंग है। ट्विटर पर मैंने आपको बताया था कि तकरीबन दोपहर साढ़े तीन या तीन बजे से शो चालू होगा एंड शाम को ये सात या साढ़े छः के करीब, साढ़े सात के करीब खत्म होगा। तो हमारे लिए इंडियंस के लिए बहुत ही तगड़ी टाइमिंग है। एंड ये आखिरी बार 2018 में हुआ था I guess, जब सुपर शोडाउन 2018 हुआ था ऑस्ट्रेलिया से। तो ऑस्ट्रेलिया की टाइमिंग काफ़ी अमेजिंग है इंडिया के हिसाब से अगर आप देखो तो। सऊदी अरेबिया की टाइमिंग कुछ ज़्यादा ही वो हो जाती है, हालांकि वो भी अच्छी होती है, लेकिन वो दस बजे से शो स्टार्ट होता है एंड खत्म होता है बिल्कुल रात को, सुबह को आधी रात को तीन बजे जाके, तो वो बहुत लेट हो जाता है। बाकी जो SmackDown वगैरह होते हैं, रेसलमेनिया होता है, तो हमें पता ही है भाई कि सुबह साढ़े पाँच उठो, साढ़े चार उठो। लेकिन ये जो ऑस्ट्रेलिया का इवेंट है भाई वो एक्चुअली में काफ़ी इंटरेस्टिंग है एंड ये आपको देखने को मिलेगा दोपहर में। Then WrestleMania forty आप लोग देख सकते हो April six and seven. And उसके बाद बैकलैश अनाउंस किया डब्ल्यू डब्ल्यू ने फ्रांस के लिए, चार मई को होने वाला है। मनी इन द बैंक कल ही अनाउंस करा था डब्ल्यू डब्ल्यू ने, टोरंटो कनाडा से होगा ये। एंड जुलाई छः इसकी डेट बताई जा रही है। बैश इन बर्लिन अगस्त के लिए कंफर्म करा गया एंड इसके बाद आपको समर स्लैम देखने को मिलेगा, जो कि अभी अनाउंस नहीं हुआ है लेकिन होगा। तो ये कुछ है करेंटली डब्ल्यू डब्ल्यू का शेड्यूल, इकतीस अगस्त के लिए कंफर्म है बैश इन बर्लिन। तो ये होने वाले हैं मेजर पीएलईज इस साल के। इसके अलावा समर स्लैम होगा, इसके अलावा आपको देखने को मिलेगा एक सऊदी का इवेंट और एक या दो देखने को मिलेंगे आपको। Then UK का भी पॉसिबली एक इवेंट हो सकता है, I guess होगा ही होगा। एंड आपको देखने को मिलेगा सर्वाइवर सीरीज भी। तो इतने सारे मेजर इवेंट्स साल 2024 में आपको देखने को मिलेंगे। नेक्स्ट बात करते हैं गाइस अपनी अगली स्टोरी के बारे में, जो कि रिलेटेड है Bianca Belair को लेकर। तो Bianca Belair अभी आंसर करती हैं कि क्या वो बॉबी लैशली के फैक्शन को ज्वाइन करना चाहेंगे। अब देखो बॉबी लैशली की फैक्शन ऐसी है, ब्लैक फैक्शन, डार्क फैक्शन, जिसमें कि सारे ब्लैक रेसलर्स को लोग जोड़ देते हैं, चाहे वो ओडिसी जोन्स हो या फिर कोई सा भी एनएक्सटी का काला रेसलर हो या फिर कोई भी फीमेल सुपरस्टार ब्लैक हो, सबको जोड़ देते हैं। खैर Bianca Belair का तो चलो सेंस बनेगा क्योंकि स्ट्रीट प्रॉफिट्स वहाँ पे एंड वो मॉन्टेस फोर्ड की वाइफ है, तो सेंस बनाएंगी चीज़ें जरूर से। एंड बहुत स्टार्टिंग में कहा गया था कि Bianca Belair का हील टर्न कराओ एंड उनको बॉबी लैशली की फैक्शन में स्ट्रीट प्रॉफिट के साथ डाल दो, तो ये कुछ बताया गया था। अब अभी के हिसाब से इससे रिलेटेड Bianca Belair से क्वेश्चन पूछा जाता है, वो क्यू एन ए करती हैं अपने इंस्टाग्राम पे एंड इनसे क्वेश्चन पूछा जाता है would you like to be part of Bobby Lashley stable. इसका आंसर आता है बियांका की तरफ से, वो कहती हैं it would be dope, यानी कि उनसे पूछा है क्या आप पार्ट बनना चाहोगी बॉबी लैशली की स्टेबल का, तो Bianca Belair कहती हैं it would be dope, यानी कि हाँ ये चीज़ बहुत ज़बरदस्त होगी, तगड़ी होगी। तो अभी के हिसाब से एक तरीके से Bianca Belair अग्री करती हैं कि हाँ भाई मुझे अपॉर्चुनिटी मिलेगी तो then मैं तैयार हो सकती हूँ। अब क्या पता ये फोर शैडो कर रही हूँ चीज़ों को, हो सकता है। अभी के हिसाब से Bianca Belair का कुछ ये रिएक्शन है। बात करते हैं गाइस अपनी आखिरी स्टोरी के बारे में, जो कि है ट्राइबल चीफ Roman Reigns को लेके। तो SmackDown preview में मैंने आपको बताया कि Roman Reigns प्रेजेंट होने वाले हैं। अच्छा मैंने एक चीज़ मिस कर दी SmackDown Preview में, वो ये है कि एक और मैच होने वाला है और वो है Pretty Deadly versus Butch and a mystery partner. अब वहाँ पे क्या सेमस आएंगे या फिर टाइलर बेट, वो देखना होगा, लेकिन ये एक मैच था जो कि मेरे से मिस हो गया, ठीक है, मैं आपको बता देता हूँ। अब अब ऐसे में Roman Reigns के बारे में हम लोग बात कर रहे हैं तो कल के शो में आपको ट्राइबल चीफ Roman Reigns भी देखने को मिलेंगे एंड मोस्ट प्रोबेबली जो उनका मैसिव वाला सेगमेंट होगा वो तब होगा जब रैंडी ऑर्टन जीतेंगे मैच को एंड तब जाके रोमन उनको कन्फ्रंट करेंगे एंड एक प्रॉपर फेस ऑफ देखने को मिलेगा रॉयल रंबल में होने वाले इनके मैच से पहले। तो ये आपको देखने को मिल सकता है कल के शो के लिए एक्सपेक्टेड है। हो सकता है कि रोमन ब्रॉल भी करते हुए दिखें। बाकी बात रही रॉक की, क्या रोमन रॉक को रिस्पॉन्ड करते हुए दिखेंगे? तो मोस्ट लाइकली इसका आंसर होगा यस, चांसेस बहुत अच्छे खासे हैं। एग्जैक्ट रोमन ये तो हो सकता है कि बिना नाम लिए भी रोमन शॉट्स ले, लेकिन हाँ रोमन कुछ ना कुछ जरूर से रिस्पॉन्ड करते हुए दिखेंगे। ऐसा नहीं कि रोमन उसको बिल्कुल नेगलेक्ट करेंगे। हो सकता है कि किसी बैक स्टेज सेगमेंट में या फिर अगर रोमन का प्रोमो है कुछ ना कुछ जरूर होगा जिसमें आपको रोमन की तरफ से भी फोर शैडोइंग देखने को मिलेगी। जिस तरीके से रॉक ने रॉक ने फोर शैडो करा चीज़ों को, उसी तरीके से Roman Reigns भी फोर शैडो कर सकते हैं चीज़ों को। एंड हो सकता है कि कल आपको Roman Reigns किसी भी तरीके से किसी भी अंदाज में द रॉक को रिस्पॉन्ड करते हुए दिखेंगे। तो अभी के हिसाब से एक्सपेक्टेशन से अगर ये चीज़ हो जाएगी तो कल और भयंकर हाइप बन जाएगी। अभी तो भाई रोमन रॉक की हाइप है, रोमन कोडी की हाइप है, रोमन ऑर्टन की हाइप है, पेपर व्यूज़ की अलग हाइप है, सीएम पंक की अलग हाइप है, पचास तरीके की हाइप चल रही है। बहुत एनर्जेटिक है माहौल करेंटली डब्ल्यू डब्ल्यू के अंदर। फिलहाल गैस यही कुछ माना जा रहा है कि कल रोमन रिस्पॉन्ड कर सकते हैं मे बी रॉक का। इस वीडियो के लिए बाय the way यही कुछ अपडेट्स I hope आपको इन्फॉर्मेशन मिली हो। मिलो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें चैनल को, ताकि आने वाले टाइम में आपको और भी ऐसे डब्ल्यू डब्ल्यू की न्यूज़ रूमर अपडेट्स मिलते रहे। फॉलो कर सकते हैं आप लोग मुझे इंस्टाग्राम एंड ट्विटर पर, लिंक आपको मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन में। ज्वाइन कर सकते हैं Whatsapp channel को, उसके भी लिंक आपको मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन के अंदर। बाकी मिलते हैं अपनी नेक्स्ट ऑफर काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो में।